देखे दोस्तो कभी कभी ऐसा होता है कि call चल रही होती है और हमसे यहाँ पर side वाला power button होता है यह दब जाता है और call कट जाती है तो यह call केउ कटती है और यह setting हमसे कहा हो जाती है यह आज हम बताने वाले है जैसे के देखे मैं अभी यह call लगा दे रहाँ और ये side से power button दबाँ होगा और call कट जाएगी ये देखे call कट गई तो ये setting कहां से होती है ये हम आज बताने वाले हैं अपनी वीडियो में तो वीडियो पूरा देखें और देखने के बाद दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगए तो like कर देना चलिए आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले हमें setting में जाना है तो दोस्तो हमें सबसे पहले क्या करना है setting में जाना है और ये है देखो हमारी दोस्तो setting तो इस setting में जाना है दोस्तो setting में जाने के बाद दोस्तो क्या करना है इसे खोल लेना है तो चलिए setting खौल लेते हैं शेटिंग खौलने के बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना यह हर किसी के फोन में होता है smart assistance यह देखिए हाथ बना हुआ है इस पर लिखा हुआ है smart assistance तो दोस्तों में होता है कोई फोन चाय किसी भी कंपटी का हो तो दोस्तों यहां पर इसे आपको ओपन कर लेना है इसको यहां पर इसे किलिक करके ओपन कर लीजिए फिर उपर पहले यह नंबर पर आपको मिल जाएगा option accessibility यह हर किसी के phone में होता है दोस्तों यह भी option यह वाला option तो इस पर आपको click करना है click करने के बाद दोस्तों क्या करना है आपको इसके अंदर चले जाना है अंदर जाने के बाद दोस्तों आपको नीचे ही scroll करके देख लेना है कि power button and call कहां लिखा हुआ जैसे कि मेरे phone में लिखा हुआ है दोस्तों यह देखिए sorry यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है दोस्तों कि यह दिखा हुआ है देखिए यह यह ओन है इस time यह देख लिजिए power button end call यह लिखा हुआ है अभी इस time ओन है तो इसको हम बंद कर देते हैं ऐसे बंद कर देंगे तो call कटना इस power button से बंद हो जाएगी अगर यह on करना चाहते हो अपने phone में तो आप यहां से on भी कर सकते हो बंद करना चाहो तो बंद कर सकत हैं अब मैं जैसे ही ओप कर दिया है यहां से अब देखिए मैं आपको एक वार फिर call को लगा के दिखाता हूं फिर call कटेगी नहीं दोस्तों अगर मैं यहां से यह on कर दूंगा तो call कटना सुरू हो जाएगा power button से तो अभी मैं बंद कर देता हूं और फिर मैं आपको देखिए यह call लगा दी है और मैं यहां पर बटन दबा रहा हूं लेकिन call फिर भी चल रही है लेकिन call कटी नहीं है दोस्तों तो मुझे अभी यह call यहां से काटनी पड़ेगी तो इस तरीके से आप दोस्तों अपने पॉन में सेटिंग कर सकते हैं वीडियो हमारा कैसा दोस्तों लाइक करना तो बिल्कुल मत बूलिएगा धन्यवाद